मैं आपको इंग्लिश पढ़ाऊंगा क्लास सेकंड की ठीक है बच्छो तो आपको जैसे पता है कि स्कुल कोविड की वज़े से बंद हो गए हैं तो अपनी क्लासे ओनलाइन ही लगेगी तो आप रेगुलर्टी बनाए रखिएगा और रोजना लेक्चर्स देखते रहेगा है तो अपने अपने सबके सब बुक्स निकाल लीजिए अपने कलास के अंदर चेप्टर नमब्र सेवन था करें पढ़ लिया था तो आज हम चेप्टर नेपर एट पड़ेंगे सब्सक्क्रुक्राव दिशा को आप लोग जानते हैं दिशा क्या होती है नोर्थ इस्ट लिए जीगा आफ टीक है कि तो डायक्षेंट से फोर डायक्षिंस एश्ट वेस्ट नॉर्थ एंड साउथ जैसे अबने देखा होगा सुरज किस दिशा से उपता है किसी को पता है नहीं पता होगा वैसे मैं बता जिता हूं सुरज है वह पूरू दिशा से उपता है ठीक है कौन सी होती है वे यह इस दिशा ठीक है इस्ट जैसे बोलते हैं तो अपन सबसे पले चैटर पढ़ने से पले एक यह वर्ड मिनिक सही है इनको अपन पढ़ेंगे इनको देखते हैं इस्ट इस्ट मतलब दाइरेक्शन टूवर्स दा पोइंट ओफ होरीजन वहर दसन राइ इस ट्रब से सुरज उगता है आप सबसे बहुता है आप लगुद होसी होती ही इस्ट ओठीम इश्यों चार ठीक है ओने होती है इस्ट वेस्ट नॉर्थ अगन सूथ मॉर्निग अपन सुभी उड़ते है जो सबसे पहले कैं होती है चार तो परियेड वो सबढ़ी ओए और the period of time between midnight and noon जो रात तो आधी रात होती है आधी रात और दोपेर midnight and noon उसके बीच का जो टाइम होता है वो होती है morning अपना आते है स्कुल में आते हैं सब्सक्राइब करते हो ना good morning तो वो होती है morning इस टाइब आप आते हो ओके इवनी के होती है the period of time at the end of day ओके जो तो अब ओपोजिट ओपोजिट होता कि इस चीज़ का मलब माफी मांगेगा ऐसा यह उपोजिट होता किसी एक इनसान की यह quality होती है directions में चीज़े डायरेक्शन जिस शेप्टर के बारे में पढ़ेंगे वह होती क्या है direction एक course along which someone or something moves कोई चीज या कोई इनसान एक रास्ता होता है जिस पात होता है जिस पात पर में चल रहा हो तो वह मेरी क्या होई direction होई जैसे यह चीज है अगर मैं इसको सीधा ले जाओंगा तो यह क्या होई direction होई यह इसकी और नोर डायरेक्शन होई है जैसा सूर्व है सूरज ह शुरुष से होता है और कहां पर जाता है तो वह पाथ हुआ यक रास्ता हो तो किसी रास्ते पर चलना वह क्या हुआ अपनी एक खुदी की direction होई सम्वन मूस कोई सम्वन या कोई इन्सान या कोई सम्वन शेयर कोई वस्तू या कुछ भी चीज अगर वह अपनी जगा से लोगों ने तो चलो इस्टार्ट करते पन लुक देखो दाशन इस राइजिंग सूरज उगरा है दसना आल्वेज राइज इन दे इस्ट जो सूरज है हमेशा इस्ट इसा मुखता है पूरु दिशा मुखता है आप लोगों देखा हुआ सूरज को उखते हुए किस तरफ से निकलता है बच्छो सूरज पूर्व दिशा से जिस दिशा से सूरज निकलता है वो दिशा पूर्व होती है यह लिखिए नहीं है आप देखो अपने मेरे बताया था अभी इस्ट डाइरेक्शन तुवर्स दे पॉइंट ओफ दे होरीजन वेहर दे संराइज एड़ एकवनो आदी रात और दोफेर की बीच का जो टाइम होता है वो होता है morning time तो morning में क्या होता है सूरज उकता है सूरज की तरब से उकता है east की दिशा से ठीख है इस डाइरेक्शन से इस तरप से सूरज उगता है और सूरज जिस तरप से डलता है वो दाइरशन कौण सी होती है वेस्ट होती है और एसलिए जो उत्तर डिशा यूठ तर दिशा ओपोजिट इस तरफ से इसलिए क्यों होगी एक दूसरे कि the opposite of north is south जो north direction है उत्तर दिशा is opposite of south मतलब south दक्षिन दिशा उसका opposite है तो दो direction हो पता लग लग लगी north, south, east and west ओके east, west, north and south पूर्व, पश्चिम उत्तर और दक्षिन are four direction, चाड़ दिशा हैं यह चाड़ दिशा हैं कौन कौन सी है east है, west है, north है और south है, ओके तो अपन पेज़ को तो कौन कौन सी direction होती है east, west, north and south east से क्या होता है, सूरज उगता है और उसका opposite कौन सी direction है west direction, जहां पर सूरज डलता है, तो आपको यह लड़का दिख रहा है यह जो सूरज उग रहा है यह कौन सी direction है बच्चों, यह वाली direction यह है east direction तो, do you know how to find these directions आपको क्या आपको पता है कि direction को कैसा पता लगाते है direction के बारे में कैसे पता लगाते है this is very easy, यह भोगत आसान है वे जो look at the rising sun आप सुब़ जल्दी उठते हो तो आपने देखा होगा भी सूरज को उखते होगे किस-किस ने देखा है चलब अच्छे आद, very good देखा होगा समने look at the rising sun उखते होगे सूरज को देखिए stand with your face to it और उसकी तरफ मूँ करके खड़े हो जाईए जो उखता होगा सूरज है उसकी तरफ मूँ करके खड़े हो जाईए ठीक है तो जब आप सूरज की तरफ मूँ करके खड़े होंगे बच्चों तो your left, जो आपका उल्टा हाथ है it is north वो क्या है? north direction है north का मतलब क्या होता है? daction direction and to your right, it is south तो आपके उल्टा हाथ की तरफ मूँ करके खड़े होता है to your left, it is north to your right, it is south तो आपके उल्टा हाथ की तरफ आप हाथ खेला के खड़े होंगे तो आपके जो उल्टा हाथ होगा वो तो होगा उत्तर और जो सिधा हाथ होगा वो होगी daction disha to the side of the sun जो सूरज की दिशा है जो जिस तरफ से सूरज उगरा है वो दिशा कौन सी बच्चो east है, मैंना बता दिया आपको to the opposite side it is west, जो उसकी उल्टी दिशा है वो कौन सी है, west direction in the morning, the sun is in the east, जो सुबह का टाइम होता है उस टाइम पर सूरज की तरफ होता है पूरु दिशा में होता है, ठीक है in the evening, it is in the west जो शाम का टाइम होता है जब शाम होने वाली होती है तो सूरज कहां पहुच जाता है west में पहुच जाता है it moves from east to west जो सूरज होता है वो मूँ करता है इस्ट से west की तरफ, पूरू से पस्चम की तरफ but do you know the sun doesn't move जो आपको पता है कि जो सूरज होता है वो कभी खुद मूँ निकरता वो अपनी एक ही जगा पर खड़ा देता है ठीक है तो बच्चों अब आपन डाइरेक्शन के बारे देखते है आप लोग उने पड़तों लिया है कि North, South, East, West ये चार डायरेक्शन से होती है अब इनको अपनों समझते हैं ये सुरज दिख रहा है बच्छों आपको थोड़ अच्छा निमना पर ठीक है देख लो ये सुरज है ये सुबह जब उगता है ये कौनसे डायरेक्शन होती है अपना इवनिंग मैं कहां पर आ जाता है वेस्ट में था ऐड़ पर बच्छों एक बाध याद रखना सुरज कभीभी मुध निकरता है सुरज अपनी जगा पे रहता है ठीक है तो यहां से वेश्ट में जा रहा है सूरज तो अब देखते हैं आगे पड़ते हैं तो मैंने बोला ना भी सूरज मूव नहीं करता मूव क्या होती है अर्थ है दिगरी बच्चों यह वाली यह अर्थ यह गोल मटो लेना गुबारा यही अर्थ है तो it is the earth that moves it goes round and round it goes round itself it goes round the sun also जो move है वो करती है अर्थ जो अपनी प्रत्वी जिस पर अपन रहते हैं वो move करती है किसके move करती है सूरज है यह सूरज दिख रहा है सूरज के चारो तरफ move करती रहती है और जो प्रत्वी है जो अपनी अर्थ है यह खुद भी घूमती है, और सूरज के चारो तरफ भी गूमती है दिख रहा है ना, यह प्रत्वी अपनी जगा पे घूमती रहती है और यह सूरज के भी चारो तरफ चक्कर काड़ती रहती है यह लिखाओ है ना, it is the earth that moves प्रत्वी है जो घूमती है ना कि सूरज घूमता है it goes round and round यह खुद अपनी जगा पर घूमती रहती है it goes round itself it goes round the sun also यह सूरज के भी चारो तरफ चक्र करती रहती है but we don't feel this moment पर यह जो घूमती है प्रत्वी इसका अपनको पता नहीं लगता है It is because the earth is so big क्योंकि जो प्रत्वी है यह बहुत बड़ी है आपको आप में देखा चोटी मोटी तो यह नहीं प्रत्वी है प्रत्वी तो बहुत बड़ी है The sun is much bigger पर प्रत्वी से भी बड़ा एक और चीज है वो है सूरज यह सूरज अपने जो होता है यह प्रत्वी से बहुत ज़्यादा बड़ा होता है But it looks so small पर यह क्या प्रत्वी से बहुत ज़्यादा दूर होता है प्रत्वी से इतना दूर होता है कि यह बिल्कुल छोटा सा लगता है अपने को पर जो सूरज होता है ना यह अपनी प्रत्वी से भी बहुत बहुत लाखों बुना बढ़ा है It is because it is very far away from us क्योंकि यह जो सूरज है यह अपनी प्रत्वी से बहुत ज़्यादा दूर है ठीक है बच्चों तो यह chapter तो अपने यहाँ पर complete होता है तो अपने क्या पड़ा अपने पास कितने directions होती है four directions North, East, South and West ठीक है East से क्या होता है सूरज उगता है Morning में उगता है और Evening में sets हो जाता है किस तरब होता है West में होता है East की opposite direction कौन सी होती है West होती है और North की opposite कौन सी होती है South होती है होती है इस्ट से सूरज उगता है वेस्ट में सूरज डल जाता है पर सूरज खुद मूऊ निकरता है प्रत्वी मूँ कड़ती है ओके बच्चों प्रत्वी खुद अपनी जेगा पे भूमती है यह गूम रही है और जो सूरज है उसके भी चारों तरफ घूमती है ठीके बच्चों तो हां तो बच्चों अब अपन क्वेशन आसर देखते हैं देखो फर्स्ट क्योशन है वह हैं वेंड देज दसन्राइज जो सूरज अपना वह कब उगता है in the morning when does the sunset sun कब set होता है in the evening does the sunrise in the east जो sun है अपना क्या वह इस्ट में हुगता है yes or no yes very good does the sunset in the west जो सूरज है अपना क्या वेश्ट की तरफ ड़ता है तो अपने ये question answer है बच्चों इनको तो मैं आपके जो question answer है उनको अपन WhatsApp में डाल देंगे और इस chapter को अच्छे से पढ़ लेना और कोई समझ में नहीं है तो बता देना डाउट ठीक है और इसको भी अपनी notebook में note कर लेना ठीक है बच्चों ओके थैंक्यू